Hello friends, Nclex Saunders अपन theory classes study कर रहे थे, chapter number 24 labour and birth, जिसके दो पार्ट अपन ने अब तक स्टडी कर लिए थे। आज अपन स्टडी करेंगे पार्ट थर्ड। तो जिन बच्चों ने जो प्रीवियसली दो पार्ट है वो स्टडी नहीं किए हैं, उनका वीडियो अगर नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देख लेना, ठीक है। तो आज का पार्ट थर्ड जो है, थर्ड नंबर का जो पार्ट है, इसमें अपन स्टडी करेंगे स्टेजेस ऑफ लेबर। बेसिकली चार स्टेजेस होती है जिसको अपन बोलते हैं stage first, stage second, stage third and stage fourth. Stage first जो है, फर्स्ट स्टेज में ब्रीफली देख लेते हैं, बाकी आगे अपन डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्टेज फर्स्ट जो है इसमें तीन फेजेज होती हैं, latent phase, active phase, transition phase, ठीक है। ये तीनों फेज अपन स्टडी करेंगे। स्टेज फर्स्ट में क्या होता है, इफेसमेंट एंड डायलेशन होता है। किसका? सर्विक्स का। देखिए इफेसमेंट का मतलब होता है ये मदर का सर्विक्स है, ठीक है, और बच्चा टर्म प्रेगनेंसी पे, यानी अब डिलीवरी होना है, लेबर की प्रोसेस स्टार्ट होगी, तो बच्चा आएगा डाउनवर्ड, तो ये बच्चे का जो हेड है इस सर्विक्स पर प्रेशर डालेगा और सर्विक्स, सर्विक्स का साइज जो है वो छोटा होगा, शॉर्ट होगा, उसको अपन बोलते हैं इफेसमेंट, या इसका पूरा नाम है सर्वाइकल इफेसमेंट, ठीक है। और साथ ही साथ क्या होगा, तो फर्स्ट स्टेज में एक तो ये होगा सर्वाइकल इफेसमेंट, और साथ होगा डायलेशन ऑफ सर्विक्स। सर्विक्स जो है इसका मुंह थोड़ा सा ओपन होगा, खुलेगा, क्योंकि बच्चे को नीचे आना है, ठीक है ना। तो इसलिए स्टेज फर्स्ट में इफेसमेंट यानी कि सर्विक्स का साइज शॉर्ट होना और सर्वाइकल डायलेशन, ये दोनों काम होते हैं स्टेज फर्स्ट में, ठीक है। स्टेज सेकंड में बात करें तो एक्सपल्सन ऑफ फीटस, बच्चा डिलीवर होता है, ठीक है, एक्चुअल डिलीवरी इसी को ही बोलते हैं स्टेज सेकंड को। और स्टेज थर्ड जो है इसमें separation and expulsion of placenta, placenta delivery होती है, ठीक है। और स्टेज फोर्थ जो है इसमें बेसिकली मदर के जितने भी ऑर्गन्स हैं, मदर की जो फिजियोलॉजी है वो बैक टू नॉर्मल, नॉर्मल आती है, इसको रिकवरी फेज भी बोलते हैं, ठीक है। अब इन चारों को अपन आराम से डिटेल में स्टडी करते हैं। तो देखिए स्टेज फर्स्ट की बात कर लेते हैं अपन सबसे पहले, आराम से पढ़ना, ठीक है। बहुत ही ईजी तरीके से मैंने नोट्स बनाए हैं, NCLEX का एक एक पॉइंट इंक्लूड किया है। NCLEX से बच्चों को मैं वापस बता देता हूँ जिनको नहीं पता है, क्योंकि कई बच्चे नहीं जुड़ते हैं ना, तो इसलिए Nclex Saunders नाइन्थ एडिशन जो है, लिंडा एनी सिल्वेस्ट्री, ठीक है, इनका जो नाइन्थ एडिशन है फिलहाल लेटेस्ट अभी वही चल रहा है, ठीक है। तो वो उसमें से मैंने सारा कंटेंट लिया हुआ है, अलग से मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया इसमें। तो स्टेज फर्स्ट अपन स्टडी करते हैं। तो स्टेज फर्स्ट में मैंने बताया था कि effacement and dilation of cervix, basically cervix dilate होता है, बच्चा डिलीवर अगली स्टेज में होगा, सेकंड में होगा, फर्स्ट स्टेज में सर्विक्स डायलेट ही होगा मात्र, ठीक है। तो देखिए इसकी मैंने तीन स्टेज बताई थी, लेटेंट फेज, ठीक है, एक्टिव फेज और तीसरी ट्रांजिशन फेज। तो इसमें सबसे पहले, पहली फेज है लेटेंट फेज, ठीक है। तो लेटेंट फेज में क्या होगा वापस बता देता हूँ। स्टेज फर्स्ट, ठीक है, स्टेज फर्स्ट के अंदर भी तीन फेज हैं, लेटेंट, एक्टिव, ट्रांजिशन। ठीक है, पहले ये पढ़ेंगे, फिर ये पढ़ेंगे, फिर ये पढ़ेंगे, उसके बाद में स्टेज सेकंड आएगी, फिर थर्ड और फिर फोर्थ, ऐसे चलेंगे। ठीक है, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, शॉर्ट ही है। ठीक है, तो लेटेंट फेज में अपन क्या करते हैं, तो लेटेंट फेज में अपन ये स्टडी करेंगे कि सर्विक्स जो है सर्वाइकल डायलेशन होगा, ठीक है, प्रोग्रेसिव होगा। सर्विक्स डायलेट फर्स्ट जो लेटेंट फेज है इसमें फोर सेंटीमीटर तक, यानी एक से चार सेंटीमीटर, मैक्सिमम कितना होता है सर्विक्स डायलेट, दस सेंटीमीटर तक होता है। ठीक है, उस दस में से जो पहली लेटेंट फेज है इसमें चार सेंटीमीटर तक का जो सर्विक्स है वो फर्स्ट लेटेंट फेज में सर्विक्स डायलेट हो जाएगा। ठीक है, यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन की बात करें तो इस फेज में यानी कि लेटेंट फेज में यूट्रस का जो कॉन्ट्रैक्शन है पंद्रह से तीस, ठीक है, प्रत्येक पंद्रह से तीस मिनट पर यूट्रस कॉन्ट्रैक्शन मारेगा। वापिस समझ लेना, लेटेंट फेज में every fifteen to thirty minute uterus जो है यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन क्रिएट होंगे। ठीक है, और जो कॉन्ट्रैक्शन होगा कितनी देर तक रहेंगे वो कॉन्ट्रैक्शन, पंद्रह से तीस सेकंड तक रहेंगे। ठीक है, इजी एकदम। और इंटेंसिटी की बात करें तो माइल्ड जो सीवियरिटी है, माइल्ड मोड पर कॉन्ट्रैक्शन रहेंगे, यानी सहन करने लायक रहेंगे। ठीक है, बेसिकली बात इतनी है इस फेज में। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, अब इस फेज में इंटरवेंशन अपन क्या करेंगे। लेटेंट फेज है, ये तो फेज की बात हो गई कि ये फेज में ये सब चीज़ें होती है। इंटरवेंशन क्या करना है, इंटरवेंशन में अपने को मॉनिटर करनी है vital sign, fetal heart rate monitor करना है, मैटरनल जो कंफर्ट डिवाइस है पिलो वगैरह देना है मदर को, आराम से उसको पोजीशन देनी है। ठीक है, और साथ ही साथ एम्बुलेशन यदि करने की इच्छा हो, घूमने फिरने की इच्छा हो तो मदर को वो भी अपन प्रोवाइड करवा सकते हैं। और वॉइडिंग करवाना है उसको मदर को एक से दो घंटे पर, every one to two hour mother को, ताकि ब्लैडर खाली रहे। ठीक है, तो ये हो गया लेटेंट फेज और उसका मैनेजमेंट। नेक्स्ट अपन बात करते हैं active phase. Stage stage first ही चल रहा है, ध्यान में रखना। स्टेज फर्स्ट में सेकंड फेज है, that is active phase. Active phase क्या है? एक्टिव फेज होता है कि इस फेज में सर्विक्स का डायलेशन, देखो फर्स्ट स्टेज में कहाँ तक हुआ था, फर्स्ट फेज में कहाँ तक हुआ था, एक से चार सेंटीमीटर डायलेट हुआ था। अब यहाँ पे सर्विक्स का डायलेशन होगा फोर टू सेवन सेंटीमीटर। ठीक है, यूट्राइन कॉन्ट्रेक्शन की बात करें तो कॉन्ट्रेक्शन जो है एवरी थ्री टू फाइव मिनट पर कॉन्ट्रेक्शन लगेंगे और प्रत्येक कॉन्ट्रेक्शन जो है वो तीस से साठ सेकेंड तक रहेगा। इंटेंसिटी की बात करें, तीव्रता कितनी होगी, कितना गंभीर होगा कॉन्ट्रेक्शन, तो मॉडरेट होगा, यानी ये भी थोड़ा सा रेस्टलेस होगी मदर, लेकिन उसमें भी सहन करने लायक ये कॉन्ट्रेक्शन होंगे। मैनेजमेंट की बात करें तो इस फेज़ में मैनेजमेंट क्या करना है, मॉनिटर करना है वाइटल साइन को, फीटल हार्ट रेट को, ये तो करना ही करना है, हर फेज़ में करना है ये काम तो, और साथ ही साथ एनकरेज करना है ब्रीथिंग को। ठीक है, ब्रीथिंग को एनकरेज करना है, मदर को ब्रीथिंग के लिए बोलना है। ठीक है, ब्लोइंग टाइप का ब्रीथिंग जो है ना, लंबी सांस लेकर के और मुंह के द्वारा छोड़ना हवा। ठीक है, और क्वाइट एनवायरनमेंट प्रोवाइड करवाना है, supportive device, maternal supportive device provide करवानी है, और voiding one to two hour, प्रत्येक एक से घंटे दो घंटे बीच में वॉइडिंग जो है वो करवाते रहना है। चलिए लास्ट स्टेज फर्स्ट में, स्टेज फर्स्ट और फेज कौन सी है? तीसरी, कौन सी? ट्रांजिशन फेज, ठीक है। तो ट्रांजिशन फेज में सर्वाइकल डायलेशन, सर्विक्स जो है वो मैक्सिमम डायलेट हो जाएगा, कितना? 8 से 10 सेंटीमीटर। यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन की बात करें तो कॉन्ट्रैक्शन जो है, कॉन्ट्रैक्शन प्रत्येक 2 से 3 मिनट पर, देखिए जल्दी जल्दी लगेंगे अब कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। और कितनी देर तक रहेगा कॉन्ट्रैक्शन? एक कॉन्ट्रैक्शन 45 से 90 सेकंड तक रहेगा। इंटेंसिटी स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होगा, तेज होगा कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है ना। इंटरवेंशन की बात कर लेते हैं। ट्रांजिशन फेज में इंटरवेंशन क्या रखना होता है? मैटरनल वाइटल साइन मॉनिटर करना, फीटल हार्ट रेट ये तो करना ही करना है, ठीक है। एनकरेज करना है मैटरनल रेस्ट को, ठीक है। बिटवीन कॉन्ट्रैक्शन के कॉन्ट्रैक्शन लग रहे हैं, लग रहे हैं, लग रहे हैं, लग रहे हैं, एक कॉन्ट्रैक्शन और दूसरे कॉन्ट्रैक्शन के बीच में मदर को बोलना है कि थोड़ा रेस्ट, रेस्ट कर ले, क्योंकि वरना तो मदर थक जाएगी, पुश नहीं कर पाएगी, ठीक है। नेक्स्ट प्राइवेसी जो है वो प्रोवाइड करवानी है मदर को, और साथ ही साथ वॉइडिंग 1 टू 2 ओवर ये अपने को ध्यान में रखना है। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो NCLEX में रेड कलर वाले पॉइंट है, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है ये। इफ मेम्ब्रेन हैव रप्चर्ड, यदि जो मेम्ब्रेन है जो कि फीटस को कवर करके रखती है वो यदि रप्चर हो जाती है, ठीक है, तो सबसे पहले अपने को क्या करना है, assess the fetal heart rate because of risk of prolapse umbilical cord, ठीक है। जैसे ही रप्चर होती है मेम्ब्रेन जो फीटस को कवर करके रखी है, रप्चर होगी तो फ्लूइड लीकेज होगा, ठीक है, एमनियोटिक फ्लूइड बाहर आएगा तो अपने को पता चल जाएगा कि मेम्ब्रेन रप्चर हो चुकी है, ठीक है, और थोड़ा सा ब्लडी टाइप का, अ, फ्लूइड निकलेगा तो अपने को पता चल जाएगा कि मेम्ब्रेन रप्चर हो चुकी है। और जैसे ही मेम्ब्रेन रप्चर होती है, फर्स्ट nursingofficer की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है to check the fetal heart rate, because जो अम्बिलिकल कॉर्ड है उसका बाहर निकलने का रिस्क रहता है, क्योंकि मेम्ब्रेन टूटने के बाद में सीधी अम्बिलिकल कॉर्ड बाहर आएगी, ठीक है ना, तो अपने को असेस करना है। और यदि अम्बिलिकल कॉर्ड बाहर आ गई तो फीटल हार्ट रेट की जो है वो गिर जाएगी, डाउन हो जाएगी, ठीक है ना, तो इसलिए अपने को ये असेस करना है। और and assess colour of amniotic fluid, और साथ ही साथ अपने को जो फ्लूइड निकलेगा ना मेम्ब्रेन रप्चर होने के बाद में, उस फ्लूइड का भी कलर अपने को चेक करना है। क्यों करना है? क्योंकि मेकोनियम स्टेन जो फ्लूइड है, यदि ग्रीनिश कलर का स्टेन, अ, जो फ्लूइड निकल रहा है ना, इसका मतलब it will indication of a fetal distress, इसका मतलब फीटल जो है, फीटस को कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर हुई है, अदरवाइज ठीक है, अगर नॉर्मल फ्लूइड होगा तो वो स्ट्रॉ कलर का होगा, ठीक है, और यदि मिक-, मेकोनियम स्टैंड हो रहा है तो इसका मतलब फीटल डिस्ट्रेस को वो इंडिकेट करेगा। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत सारी बातें हैं, अच्छे से इसको समझ लेना। चलिए फर्स्ट स्टेज हो गई अपनी, सेकंड स्टेज की बात करते हैं। तो फर्स्ट स्टेज में क्या हुआ था कि सर्विक्स सिर्फ डायलेट हुआ था 10 सेंटीमीटर तक। अब सेकंड स्टेज में क्या होगा, सर्विक्स कंप्लीट डायलेट हो चुका है और साथ ही साथ इस फेज में क्या होना है, delivery of a, actual delivery of a foetus, ये अपने को ध्यान में रखना है, ठीक है। अब देखिए कॉन्ट्रेक्शन की बात कर लेते हैं। तो इस फेज में कॉन्ट्रेक्शन जो है Every two to three minute contraction लगेंगे और एक कॉन्ट्रेक्शन 60 टू 75 सेकंड तक स्टे करेगा, लास्टिंग करेगा। एंड इंटेंसिटी की बात करेंगे तो इस स्टेज में जो कॉन्ट्रेक्शन है वो स्ट्रॉन्ग रहते हैं, क्योंकि बच्चे को बाहर आना होता है, बच्चा बाहर आएगा तो इसलिए कॉन्ट्रेक्शन तो मदर को स्ट्रॉन्ग लगाने ही पड़ेंगे, ठीक है ना। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट वर्ड जो सेकंड स्टेज में अपन स्टडी करते हैं, that is Ferguson reflex. Ferguson reflex क्या होता है ये? It is a reflex of pregnant mother to feel urge to push and pushing effort, ठीक है। यानी कि वो पुशिंग का जो एफर्ट है ना, वो जो पुश करने का जो एक, एक, आ, मदर जो कोशिश कर रही है ना, उसको अपन बोलते हैं फर्ग्यूसन रिफ्लेक्स। बोलते हैं ना थ्री इडियट मूवी में कि मदर को वो बोलते हैं कि वो पुश करो पुश करो पुश करो, तो वो एक्चुअल जो रिफ्लेक्स निकल करके आता है ना कि मदर चाहती है कि इस बच्चे को बस डिलीवर करते वो, क्योंकि इस पेन को वो सहन नहीं कर पा रही है, ठीक है ना। तो उसी को अपन बोलते हैं फर्ग्यूसन रिफ्लेक्स, ठीक है। तो ये भी सेकंड स्टेज में होता है, इसलिए अपन ने इस वर्ड को पढ़ा, बहुत अच्छा वर्ड है ये, ठीक है। चलिए इंटरवेंशन की बात, देखो NCLEX में ये जो वर्ड है ना, ये मैं बार बार बोलता हूँ बच्चों को कि मुझे NCLEX ईजी क्यों लगती है, क्योंकि मैंने ये जो वर्ड है ना, इन सभी वर्ड पे अच्छी कमांड कर रखी है, मैंने इनको, इनके ऊपर रिसर्च करके इनको अलग से पढ़ा है बहुत अच्छे तरीके से, इसलिए मेरी टर्मिनोलॉजी क्लियर है पूरी NCLEX की थ्रू आउट हर सब्जेक्ट की, वही मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ, ठीक है। अब इंटरवेंशन की बात करें, इंटरवेंशन में अपने को क्या करना है, सेकंड स्टेज में क्या हो रहा है, डिलीवरी हो रही है बच्चे की, तो इंटरवेंशन तो सबसे पहला काम तो मैटरनल वाइटल साइन और फेटल हार्ट रेट तो करना ही करना है, ठीक है ना। और क्या करना है, मॉनिटर करना है यूट्राइन कॉन्ट्रेक्शन को, कि कितने कॉन्ट्रेक्शन लग रहे हैं, कितने स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं, कितनी देर तक लग रहे हैं, ठीक है ना। और क्या करना है, rest between contraction and breathing, mother को कॉन्ट्रेक्शन के बीच में, क्योंकि वो थक जाएगी मदर, है ना, बहुत ज़्यादा एनर्जी जो है वो वेस्ट होती है डिलीवरी के दौरान, ठीक है ना। तो ये मदर को बीच बीच में बोलना है कि थोड़ी एनर्जी कंज्यूम करे, थोड़ी एनर्जी कॉन्ट्रेक्शन के बीच में जब वो थोड़ा रिलैक्स होना तो उस टाइम उसको बोलना है कि थोड़ा रिलैक्स हो जाओ, आराम से सांस लो, ठीक है, क्योंकि वापस कॉन्ट्रेक्शन हो गया तो वापस मदर को पुश करना पड़ेगा, फर्ग्यूसन रिफ्लेक्स जो है वो एक्टिव करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो और नेक्स्ट क्या करेंगे, पेशेंट प्राइवेसी प्रोवाइड करवाएंगे, क्योंकि एक हेजिटेशन भी रहती है कि वार्ड में हर कोई चला कर चल करके आ गया, मुंह उठा करके आ गया, है ना, वो भी नहीं होना चाहिए। मदर को प्रॉपर प्राइवेसी चाहिए होता है, ठीक है ना। तो उस दौरान प्राइवेसी स्क्रीनिंग वगैरह प्रॉपर करेंगे, जो मेल स्टाफ या जो, जो वार्ड बॉय वगैरह है उनको थोड़ा सा, उनसे थोड़ा स्क्रीनिंग वगैरह कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर पोजीशन जो है वो लिथोटॉमी पोजीशन प्रोवाइड करवाएंगे मदर को, ठीक है, जो कि डिलीवरी के लिए बेस्ट सूटेबल होती है, ठीक है। ये देख लेना इस प्रकार से जो है लेग जो थोड़ा सपोर्ट दिला करके ऐसे प्रिपेयर करना है बर्थ के लिए, क्योंकि डिलीवरी होगी इस फेज में, ठीक है। चलिए ये सेकंड स्टेज हो गई। अब बात करते हैं अपन स्टेज थर्ड की। थर्ड स्टेज में प्लेसेंटा बाहर निकलता है, एक्सपल्सन ऑफ प्लेसेंटा। अब देखिए एक्सपल्सन ऑफ प्लेसेंटा जो है occur five to thirty minute after birth of infant. बच्चे के डिलीवर होने के पाँच से तीस मिनट के अंदर अंदर जो है प्लेसेंटा अपनी जगह छोड़ देगा और बाहर निकल आएगा, ठीक है। अब देखिए दो important word, two way of separation of placenta. दो तरीके से प्लेसेंटा जो है वो यूट्रस से सेपरेट होती है, दो तरीके हैं। एक होता है सल्ट्ज मैकेनिज्म, ठीक है ना, सल्टज नहीं है ये, ध्यान रखना, ये एल और टी साइलेंट है यहाँ पे, एल और टी, इसको बोलते हैं सल्ट्ज, सल्ट्ज, ठीक है ना, सल्ट्ज मैकेनिज्म। और दूसरी है डंकन मैकेनिज्म, ठीक है ना।
Searles mechanism क्या कहता है कि प्लेसेंटा या तो प्लेसेंटा जो है ये सेंटर टू पेरीफेरी यानी बीच से सेपरेट होकर के परिधि की तरफ, केंद्र से लेकर के जो परिधि है, मार्जिन है, उसकी तरफ सेपरेट होती है। या दूसरा तरीका है प्लेसेंटा का सेपरेट होने का कि पहले वो पेरीफेरी से सेपरेट होगी, ठीक है, और पेरीफेरी से सेंटर, सेपरेट होते हुए सेंटर तक आएगी। तो बस ये दो तरीके, सिंपल सी बात है, ये थोड़ी सी घुमा करके लैंग्वेज दी हुई है, सिंपल मीनिंग यही है। दो तरीके हैं प्लेसेंटा के सेपरेट होने के, एक होता है सर्ड्स मेथड और दूसरा होता है डंकन मेथड, ठीक है, या डंकन मैकेनिज्म। चलिए इंटरवेंशन की बात करें तो थर्ड स्टेज में हो क्या रहा है, प्लेसेंटा सेपरेट हो रही है, तो अपने को क्या करना है, मैटरनल वाइटल साइन लेनी है, फीटल हार्ट रेट लेनी है, फीटल हार्ट रेट लेनी है और असेस करना है यूट्राइन स्टेटस को, ठीक है, कि यूट्रस जो है उसमें कोई ब्लीडिंग वगैरह नहीं हो रहा है, ठीक है। एग्जामिन करना है प्लेसेंटा को, कोटाइलिडोन्स, प्लेसेंटा जो बाहर निकली है उसके अंदर जो कोटाइलिडोन्स होते हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी टू ट्वेंटी सिक्स के आसपास तो कोटाइलिडोन्स होते हैं, ऐसे उनको गिन लेना है। कोई भी कोटाइलिडोन यदि प्लेसेंटा का पार्ट अंदर रह गया तो retained bit of placenta can cause postpartum haemorrhage. Placenta का एक टुकड़ा यदि यूट्रस में रह गया तो वो पोस्टपार्टम हेमरेज करेगा। क्यों? क्योंकि वो इन्फेक्शन को जन्म देता है वो, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हल्के में मत लेना इसको। प्लेसेंटा के कोटाइलिडोन्स को गिनना, एम्स में क्वेश्चन आए हुए तीन से चार बार आया हुआ है ये क्वेश्चन, ठीक है। और क्या करना है, और मॉम बेबी का जो अटैचमेंट है, अटैचमेंट जो है वो क्रिएट करना है, यानी मदर का जो चेस्ट है उस पर बेबी को लेटा देना है ताकि वो थोड़ा एक बॉन्डिंग बनती है उससे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट फोर्थ स्टेज क्या है, इसको अपन बोलते हैं रेस्टिंग फेज। इसके अंदर असेस करना होता है। अब डिलीवरी वगैरह सब कुछ हो गया, प्लेसेंटा फिटस सब निकल गए, तो अब क्या करना है, जो ब्लड प्रेशर है मदर का, पल्स है और जो लोकिया वगैरह है, जो लोकल फ्लूइड निकल रहा है वो असेस करना है, मसाज करना है यूट्रस को ताकि जो यूट्राइन आर्टरी है वो ब्लॉक हो सके, ठीक है, और उसकी वजह से क्या हो सके कि जो ब्लीडिंग है वो रुक सके। ब्लॉक कैसे होगी, अब कई बच्चे सोचेंगे मसाज करने से ब्लॉकेज थोड़ी ना होगा आर्टरी में, मसाज करने से आर्टरी ब्लॉक कैसे होगी, उसका एक रीज़न है। ये यूट्राइन फाइबर है, मसल्स के फाइबर है, यहाँ से बीच में से निकलती है यूट्राइन आर्टरी, ठीक है। अब मसल्स के जो फाइबर हैं वहाँ पर अपन, अपन क्या करेंगे, अपन मसाज कर रहे हैं, ठीक है। तो मसाज करने से क्या होगा, यूट्रस के अंदर कॉन्ट्रेक्शन क्रिएट होगा। कॉन्ट्रेक्शन क्रिएट होगा तो जो आर्टरी है, ये आर्टरी यहाँ से जो निकल रही है, इस आर्टरी पे दबाव बनेगा और ये आर्टरी क्लोज होगी, ठीक है। एज it में जो बता रहा हूँ वैसे का वैसे ही समझना है, ठीक है ना। तो इसलिए मसाज करने से ब्लीडिंग स्टॉप होती है, आर्टरी थोड़ी जो, जो है यूट्रस की वो कॉन्ट्रेक्शन की वजह से आर्टरी जो है उसमें, क्लोज होती है वो थोड़ी, ठीक है। तो इसलिए ब्लीडिंग को रोकने के लिए मसाज की जाती है, ध्यान में रखना। यूट्रस की जो है वो मसाज इसलिए की जाती है। और क्या होता है, एनकरेज ब्रेस्ट फीडिंग, ठीक है। और अपने को क्या करना होता है, मदर को ब्रेस्ट फीडिंग के लिए एनकरेज करना होता है। तो इसी के साथ अपनी स्टेजेस जो है वो कंप्लीट होती है। एक छोटा सा पार्ट बच गया है चैप्टर नंबर 24 का, वो अपन नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे। धन्यवाद।